Hi guys welcome back my YouTube channel. So guys आप सब कैसे हो? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। सो गाइस चलिए शुरू करते आज का ब्लॉग। तो देखिए, सुबह से बारिश हो रही है, कभी मतलब बहुत तेज़ बारिश हो रही है और कपड़ा नहीं सुखा पा रहे हैं। धूप उठ रही है लेकिन कपड़ा डाल रहे फिर तुरंत बारिश आ रहा है, तो बहुत दिक्कत हो रहा है। सुबह से भाग दौड़ कर रहे हैं। और आज देखिए दोपहर को मैं बना रही हूँ जो hilsa fish होता है ना, इलिश माछ, तो उसी के सर से ये पुई साग, ये Bengali लोगों का बहुत ही मतलब पसंदीदा एक खाना है। तो देखिए गाइस, ये जो इलिश मछ लाए थे ना, तो इसका जो सर है, मतलब हम लोग बोलते हैं Bengali में माथा, तो सर को माथा बोलते हैं। तो इसका सर से आज पकाएंगे वो पुई साग, Bengali पुई साग। तो गाइस देखिए, इसका जो सर है इसको अच्छी तरीके से धो के साफ करके ले लिया है और इसमें हल्दी नमक लगा के इसको रख दिया है। यहाँ पे है पम्पकिन, आलू और पुई साग जो है इसको छोटा छोटा पीसेस काट लिया है। तो देखिए गाइस, कढ़ाई चढ़ा दिया है और इसमें तेल मैंने गरम कर लिया है। तो इसी तेल में पहले ना ये मछली जो इलिश माछ है ना, उसका जो माथा मतलब सर है ना, उसको थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। तो जैसे मछली फ्राई करते हैं ना, वैसे इसका सर का सर को भी थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। और इसमें ना इलिश मछली में एक बहुत एक सुंदर स्मेल होता है और वो स्मेल किसी भी मतलब वो इसका मतलब इलिश माछ का जो सर है ना, वो डाल के किसी भी सब्जी पकाएंगे ना तो वो सब्जी बहुत स्वादिष्ट बनता है। जैसे Bengali लोगों का जैसे बहुत मन खुश हो जाता है ना, ऐसे Bengali लोगों का तो फेवरेट मछली है इलिश माछ। और ये इसका सर से भी सब्जी बनाते तो ये Bengali लोग बहुत खुश होते हैं, पता है, क्योंकि ये खाने में बहुत स्वादिष्ट है। और पता है, हम Bengali लोग ना एक सब्जी से खाना नहीं खाते, हम लोगों को मछली चाहिए, सब्जी चाहिए और साग चाहिए, मतलब दो तीन टाइप का सब्जी ये वो नहीं होता तो खाना नहीं होता। तो देखिए गाइस, मछली का जो सर है उसको अच्छी तरीके से फ्राई कर लिया है और उसी तेल में थोड़ा सा और तेल डाल दिया है और उसमें मैं डालूंगी पाँच फोरन, जो कहते हैं ना वो पाँच फोरन। इसमें प्याज लहसुन नहीं डालेंगे क्योंकि इलिश माछ में ना प्याज लहसुन डालने में अच्छा नहीं लगता, उसका ना टेस्ट बदल जाता है। तो देखिए गाइस, मैंने पाँच फोरन डाल दिया है और अभी मैं डालूंगी इसमें आलू। तो आलू को भी थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। सो गाइस, अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए और बहुत सारा प्यार दीजिए। तो गाइस देखिए, आलू को डाल के थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। और हम Bengali लोग ना मतलब मछली के बिना, जैसे ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग मछली खाते हैं और चिकन मटन भी खाते हैं, लेकिन मछली हम लोगों के घर में जैसे रोज़ होते हैं और बहुत पसंद से खाते हैं। लेकिन ये वाला मछली ना रोज़ तो नहीं हो पाता, ये थोड़ा महंगा मछली है तो ये कभी-कभी होता है, जैसे साल में एक दो बार। और इस टाइम पे जैसे बरसात के टाइम में ये इलिश माछ अवेलेबल मिलता है और ये बहुत ही महंगा वाला मछली है और हमारे यहाँ पे बहुत पसंद से खाते हैं लोग। तो देखिए गाइस, आलू के ऊपर पम्पकिन भी डाल दिया और वो भी थोड़ा सा फ्राई कर लिया और इसमें मसाले में जाएगा थोड़ा सा तो हरी मिर्च डाल दिया और हल्दी पाउडर और थोड़ा सा हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। और लाल मिर्च पाउडर थोड़ा सा डाल रही हूँ क्योंकि यहाँ पे मैंने हरा मिर्च डाला है। तो हम Bengali लोग ऐसे ही खाते हैं और इसमें थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार नमक डाल दिया और इसमें थोड़ा सा अदरक का पेस्ट और मतलब प्याज लहसुन का पेस्ट भी नहीं, कुछ भी नहीं, यहाँ में मैंने अदरक का पेस्ट डाला। तो वो अच्छी तरीके से मसाले को भून लेंगे, थोड़ा सा पानी डाल के भी भूनेंगे क्योंकि इस मसाले का जो स्मेल है ना वो भूनने से चला जाता है। तो देखिए गाइस, हम Bengali लोग तो ऐसे खाते हैं और हमारे तो खाना जैसे चावल, जैसे रोटी हम लोग रात को ही खाते हैं और बहुत कम लोग खाते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग ना दिन में भी चावल खाते हैं, रात को भी चावल खाते हैं। और गांव में जो लोग रहते हैं ना वो लोग तो रात को चावल भी खा, चावल ही खाते, मतलब रोटी नहीं खाते। तो देखिए गाइस, मैं जो इलिश माछ का जो सर है ना वो भी डाल दिया है आलू में, ये अच्छी तरीके से मैंने भून लिया। अभी जो पुई साग है ना वो भी इसके ऊपर मैं डाल दूँगी। और पुई साग जैसे लगता है इतना, और कढ़ाई में डालेंगे ना तो इतना मतलब साग जो भी साग हो इतना सा ना डालते तो कढ़ाई में एकदम इतना हो जा, छो मतलब ज़्यादा डालते हैं तो थोड़ा हो जाता है ना। तो गाइस देखिए मैं पुई साग में उसके ऊपर डाल दी दिया और उसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। और हम लोगों को जैसे एक सब्जी से हम लोगों का दिल नहीं खुश होता, कोई भी इंसान हो, वो गरीब हो या अमीर हो, Bengali जो कोई भी हो, उन लोगों को मतलब चावल तो खाते ही है दोपहर को। और जिन लोगों को मतलब नहीं खाते, कोई कोई लोग जैसे शुगर वाले पेशेंट वो तो नहीं खाते और हम लोग नहीं खाते चावल रात को, क्योंकि हम लोग रोटी खाते हैं। और मेरे बेटे, मेरा बेटा तो दिन में ही एक बार चावल नहीं खा, खाना चाहते, पता नहीं क्यों। तो लेकिन Bengali लोग तो मतलब दिन, दिन में बोलिए सुबह ब्रेकफास्ट में भी चावल दे दो वो चावल खा लेगा, पता है। और यहाँ, यहाँ पे ना गांव के लोग ना पंता खाते हैं सुबह सुबह, तो वो भी खा लेते हैं। तो देखिए गाइस, इसमें मैंने डाल दिया है पानी और थोड़ा सा पानी डाला है और अभी ढक्कन से ढक देंगे ना, इसको पकाने के लिए छोड़ देंगे। तो ये गैस में बनाते हैं ना, इसीलिए सब्जी थोड़ा छोटा छोटा काटते हैं। और देखिए अभी फिर ढक्कन खोल के उल्टा पलटा कर दिया, क्योंकि ऊपर का जो डंठल वगैरह है ना वो नीचे कर देंगे तो अच्छी तरीके से पक जाता है। तो देखिए गाइस, पानी जो है सूख गया है। अभी ना इसको थोड़ा सा चम्मच चला लेंगे। तो ये देखिए गाइस सूख चुका है और ये ना सूखा सूखा ही अच्छा लगता है। तो अभी ना इसमें मैं डालूँगी रोस्ट किया हुआ जो जीरा धनिया और ब्लैक पेपर ये पाउडर बना के रखते हैं घर में, और ये खा मतलब सब्जी बनाने के बाद ना ये डालते हैं तो इसका बहुत सुंदर एक स्मेल होता है और सब्जी से आता है ना बहुत अच्छा लगता है। तो देखिए गाइस अच्छी तरीके से मैंने मिक्स कर लिया है और फिर देखिए मैंने एक बोल में डाल लिया है और खाना दोपहर की लंच के टाइम पे वाव मतलब बहुत अच्छा लंच बनेगा आज मतलब खाने के लिए। तो देखिए कितना बढ़िया लग रहा है, कितना टेस्टी बना है। तो गाइस आज का वीडियो इतना ही, मिलते फिर अगले ब्लॉग में। तो बाय बाय गाइस, आप सब अच्छे से रहिए, खुश रहिए।